हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो गाइज IPL दो हज़ार इक्कीस की ट्रेड विंडो हमें करंटली एक्टिव नजर आ रही है, जहां पर सारी टीमों और सारी फ्रेंचाइज को बी सी सी आई की तरफ से नोटिस दिया जा चुका है कि चार फरवरी से पहले सारी IPL फ्रेंचाइज को अपने अपने ट्रेड की प्रोसेस कंप्लीट करनी पड़ेगी। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरी डिटेल में बताऊंगा कि ऑक्शन की डेट आने के बाद, जो कि हमें आज ही देखने को मिली अठारह फरवरी को चेन्नई में आप लोगों को नीलामी देखने को मिलेगी, उसके साथ ही चार बड़ी ट्रेड यहां पर फाइनल होते हुए नजर आ रही हैं। कौन है चार बड़े प्लेयर्स, किस तरीके से, कौन सी टीम में और कितने पैसे में इनका ट्रेड आपको देखने को मिलेगा, यही सब बातें आज इस वीडियो में पूरी डिटेल में डिस्कस होंगी। लेकिन इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, हमेशा की तरह मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप देखना बिल्कुल लास्ट तक। उसके साथ ही अगर आप लोग इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को जरूर कीजिए सब्सक्राइब और आप उस नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कीजिए जिससे हमारी वीडियोस की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो गाइस बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। अब ट्रेड विंडो में सबसे पहले नंबर पर जिस प्लेयर का नाम निकल कर आता है वो है किंग्स इलेवन पंजाब के सरफराज खान। हमने आपको इनके बारे में थोड़ी सी डिटेल दी थी क्योंकि उस टाइम पर पूरा मैटर सामने निकलकर नहीं आया था कि आखिर इनको ट्रेड विंडो में क्यों शामिल किया गया है। सरफराज खान को किंग्स इलेवन पंजाब की टीम ने RCB की टीम से लिया था और तब इनका प्राइस था पच्चीस लाख रुपए। लेकिन उसके बाद सरफराज खान हालांकि डोमेस्टिक सर्किट में हमें काफी ज्यादा अच्छा करते हुए नजर आते हैं, लेकिन गाइस किंग्स इलेवन पंजाब की टीम में या तो उन्हें चांस नहीं मिल पाता या तो जब भी उन्हें चांस मिलता है वो ऐसा कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाते। अपने इररिस्पॉन्सिबल शॉट्स की वजह से अक्सर वो यहां पर हमें आउट होते हुए नजर आ जाते हैं। तो यही वजह है किंग्स इलेवन पंजाब की टीम जिनका बैलेंस पर्स काफी ज्यादा इस बार हो चुका है और ऐसे में उनको पूरी पूरी उम्मीद है कि वो बहुत ही ज्यादा तगड़ा स्क्वाड बना लेंगे। IPL की नीलामी खत्म होने के बाद तो उन्होंने सरफराज खान को ट्रेड विंडो के लिए आगे कर दिया है। लेकिन गाइस सरप्राइजिंग बात यह है कि सरफराज को लेने के लिए अभी तक कोई भी टीम सामने निकलकर नहीं आई है। जैसे कोई भी टीम इनको ट्रेड करने की रेस में आती है उसकी डिटेल्स आपको चैनल के ऊपर सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं गाइस और बात करते हैं इस लिस्ट में दूसरे बड़े प्लेयर की, और यहां पर नाम निकलकर आता है कोलकाता नाइट राइडर्स के कुलदीप यादव का। कुलदीप यादव को KKR की टीम चांस नहीं दे पा रही है अपनी प्लेइंग इलेवन में, ये बात अब पूरी तरीके से क्लियर हो चुकी है। वरुण चक्रवर्ती ने बहुत ज्यादा अच्छी बॉलिंग की थी IPL दो हज़ार बीस में और IPL दो हज़ार इक्कीस में भी वही आप लोगों को KKR की टीम के लीड स्पिन ऑप्शन नजर आएंगे। और गाइज यही वजह है कि KKR की टीम ने कुलदीप को ट्रेड विंडो के लिए अवेलेबल कर दिया था, लेकिन कुलदीप यादव को चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने ऑफर दिया था अपनी टीम में ट्रेड होने के लिए। लेकिन गाइस KKR की टीम कुलदीप के बदले सिर्फ पैसा नहीं चाहती, वो कुलदीप के बदले पैसा और उसके साथ ही प्लेयर भी चाहती है CSK की टीम से, जिसकी वजह से ये ट्रेड अभी तक अपने फाइनल स्टेप में नहीं पहुंच पाई है। लेकिन जल्दी ही आप लोगों को कुलदीप यादव ट्रेड होते हुए नजर आ सकते हैं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर नाम निकलकर आता है डेविड मिलर का।
मिलर की बात की जाए तो राजस्थान रॉयल्स की टीम में उनको जितने भी चांस दिए गए उसमें पूरी तरीके से फेल रहे थे और क्योंकि RR की टीम के पास ऑलरेडी काफी ज्यादा फॉरेन ऑप्शंस हो चुके हैं तो इनके लिए किंग्स इलेवन पंजाब और RCB की टीम ट्रेड करने की रेस में आई थी। पंजाब की टीम का बैलेंस पर्स जैसे ही तिरपन करोड़ हो गया, उन्होंने अपने पैर यहां पर वापस खींच लिए थे इस ट्रेड से, क्योंकि उनको लगता है कि मिलर से बहुत ज्यादा अच्छे ऑप्शंस उनको ऑक्शन में मिल जाएंगे। और गाइज अब RCB की टीम भी यहां पर इससे पीछे हटती हुई नजर आ रही है। RR की टीम ने टोटल कैश का ऑफर दिया था RCB की टीम को, लेकिन रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम भी IPL auction में अब एलेक्स हेल्स या फिर जेसन रॉय जैसे प्लेयर्स को डेविड मिलर के ऊपर प्रायोरिटी देने का सोच रही है। तो ये ट्रेड यहां पर फिलहाल होती हुई मुश्किल नजर आ रही है। इस लिस्ट में चौथे और आखिरी नंबर पर नाम निकल कर आता है राजस्थान रॉयल्स के मयंक मार्कंडे का। मयंक की बात की जाए तो ये खुद भी सोशल मीडिया के ऊपर राजस्थान रॉयल्स की टीम के साथ खेलने पर अपनी यहां पर जो उनकी अनहैप्पीनेस है वो दिखा चुके हैं। इनका मानना है कि RR की टीम में इनका टैलेंट वेस्ट हो रहा है क्योंकि इनको चांसेस नहीं दिए जा रहे। और गाइस क्योंकि इनका बेस प्राइस सिर्फ बीस लाख रुपए है तो CSK की टीम सीधे सीधे इनको बीस लाख रुपए में ट्रेड करना चाहती है RR की टीम से। इवन ट्रेड विंडो स्टार्ट होने के पहले से ही ये मयंक मार्कंडे को ट्रेड करना चाहते थे, लेकिन गाइस मयंक मार्कंडे को RR की टीम बीस लाख रुपए में बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना चाहती। उनको लगता है कि ये आप कहीं ज्यादा बड़े प्लेयर बन चुके हैं तो इनका प्राइस ज्यादा होना चाहिए। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आप लोगों को आने वाले तीन से चार दिन में ट्रेड कंप्लीट होते हुए नजर आ सकती है। तो गाइज ये वीडियो यहीं तक थी। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इसको जरूर कीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप लोग बताइए अपनी फेवरेट टीम में आप लोग कौन से बड़े प्लेयर को ट्रेड होते हुए देखना चाहते हो। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।